नमस्कार साथियो, मैं कृष्णारान सिंग और आप देख रहे हैं यूटूब चैनल एजुकेशन पोडल कृष्णा आज हम लोग इस वीडियो की मदद से बिहार में जो साथ में चरन की बाहली प्रक्रिया प्रारंब होगी उसी से related कुछ महत्पुन बिंदों पे चर्चा करने के लिए उपस्थित हैं आप विभीन समाचार पत्रों के माध्यम से इस बात की जानकारी जरूर प्राप्त किये होएंगे कि कब यह बाहली प्रक्रिया प्रारंब होगी, कितने पदों के लिए होगी और बरतमान समय में सिक्षा मंत्री का क्या बयान है इससे related उन सारे बिंदों पे चर्चा करेंगे इसके साथ साथ इस बात पे भी हम लोग चर्चा करेंगे कि वह कौन सा पांच जिला है जहां पे सिक्षक बनने की जादा से जादा संभावनाय उत्पन हो सकती है तो हम लोग एक एक करके उनकी चर्चा करेंगे तो सबसे पहले हम लोग इस बात को समझते हैं कि राज में साथ मेचरन की निउक्ती के लिए पदों की संख्या जुटाई जा रही हैं विभिन पत्र के माध्यम से सिक्षा विभा की ओर से जो निकली थी विभिन जिला में जिला सिक्षा पदाधिकारी को इस बात से अवगत कराया गया कि आप जल्द से जल्द आपके जिला में जो रिक्तियां है उसे हमें उपलव्ध कराएं वैसे अनुमान लगाया जता है कि रिक्तियों की संख्यां 2,00,00 से अधिक अनि कि सबा 2,00,00 के इर्द गिर्द हो सकती है चठे चरन में खाली पद आनि कि चठे चरन में जो खाली पद रहेगा उसके अलावा नई रिक्तियों को भी जोड़ा जाएगा सातमे चरन में हलाकि रिक्तियों की गण्ना का काम अभी पूरी तरह से संपन नहीं हुई है अभी भी जारी है सिक्षा मंत्री ने कहा है अनिकि सिक्षा मंत्री आदरणिये विजय कुमार चोधरी का बयान है कि जब तक छठे चरण में खाली पदों का आकड़ा पूरी तरह से सिक्षा विभाग के पास उपलब्द नहीं हो जाता है तब तक सातमे चरण की परकिरिया शुरू करने में बा step में रिक्षा मंत्री विजय कुमार चोधरी को पूछे जाने पर वह सिर्फ इतना ही आधिक्लियों को पिछले कुछ सालों में जो रिक्त पद हैं और इसके साथ साथ जो स्रिजित पद हैं उसको मिला करके सभी रिक्तियों जो होगी साथ में चरन के लिए वह दो लाग से अधिक हो सकती है. स्क्षाइ विभाक की मन्सा है कि साथ में चरन में छात्र सिक्षक का जो रिस्यू और अनुपात होता है, उसी के आधार पर सिक्षक बहली की परकिहाँ को पूरी की जाएगी. इसके साथ साथ हम लोग इस बात को जानेंगे कि किस जिला में बहुत सारे जिला में रिक्तियों की संख्या आ चुकी है सिक्षा विभा को और वह इस प्रकार है और यहाँ पे हम लोग इसको समझेंगे इस बात को कि किस जिला में अधिक संभावनाए होती है सिक्षक बनने की तो छठे चरण में आप इस वास से भली भाती अवगत हैं कि 1.2-3 लाख अनिकी 1.23.000 पद था जिसमें प्रार्थमिक और माद्विक विद्याले के सिक्षक बनने के लिए थे तो प्रार्थमिक विद्याले के जो सिक्षक बनेंगे उसके लिए कुल पद 90.700 के इर्द गिर्द था और आधा से अधिक इसमें पद खाली ही रह गया था तो वहां से भी साथमे चरण में एड होगा रिक्ती उसके लिए पद 32.714 है और उसमें अभी तक फिलहाल देखा जा हैं अभी और भी बहुत जगा कॉंसलिंग की परक्रिया होगी तो इसमें जो 32.714 पद है तो उसमें और भी कुछ पद फुल्फिल होगा लेकिन इसमें भी संभाबनाएं जादा से जादा बनती है कि रिक्तियां रही जाएगी क्योंकि कुछ ऐसे भी विशय के अभ्यर्थ कि संख्या कम होती दिख रही है जिस बज़ा से 32.714 पद में बहुत सारे पद खाली रह जाएंगे और इस तरह से टोटल अधी देखा जाए तो सतर हजार से अधिक खाली पद छठे चरण में रहने की संभाबना है इसके बाद पांच जिले में सिक्षक बनने का सबसे अध समस्तिपूर में 5897 दर्भंगा में 4562 रहतास में 4168 और पस्मी चंपारन में 3310 तो इस प्रकार से देखें तो यह जो पांच जिला है मुझफरपूर समस्तिपूर दर्भंगा रहतास और पस्मी चंपारन इसमें अधिक से अधिक सिक्षक बनने की संभाबनानी कि ज्याद सबी जिले से जब रिक्तियां शिक्षा विभाक को प्राप्त होगी तो आप इस वाथ से भली वाति अभगत ही हो चुके हैं कि रिक्तियां दो लाग से अधिक होगी जिसमें जादा से जादे अभ्यर्थी को मूंका मिलेगा और इस वार जो नियोजन की प्रकिरिया होगी दो ने बदलाव होंगे, इस बात को मैं बार बार रिपीट कर रहा हूं हम इस बात आप को भी जान कार यह है, कि सिक्षक नियोजन में दो बदलाव होगा, पहला बदलाव तो आप समझी रहे हैं, कि सेंटरलाइज तरीके से, निक्कंद्रियक्रित तरीके से ओनलाइन फॉर् उसी मेधा सूची के अधार पर इस्टूडेंट का चयन अनिकी अभ्यर्थियों का चयन होते जाएगा सिक्षक के लिए तो हम लोग इस वीडियो की मदद से इतनी ही जानकारी प्राप्त करने के लिए उपस्तित हैं कि अब जो यह सिक्षक की बहाली प्रारंब होने वाली है पहले तो हम लोग समाचार पत्र के माध्यम से इस बात की जानकारी प्राप्त करते रहा रहे थे कि जुलाई के अंतिम सप्ताह में इसका आगा तो वह तो टल गया उसके बाद अगस्त में बताई गई कि यहां तक छठे चरण की बहली पर क्रिया ही चलेगी तो सितंबर के अं सिक्षक अभ्यर्थियों का धर्णा परदर्शन पत्ना में चल रहा है उनकी मांगे हो रही है कि जल्द से जल्द जो सातमे चरण की सिक्षक बहली परकिरिया हो उसको प्रारम किया आजा है लेकिन सिक्षा विभाग की ओर से हाल फिलाल जो करेंट अपडेट है उनका कहना ह कि जब तक हम छठे चरण की परकिरिया को पूरी तरह से समाप्त नहीं कर लेते हैं कितनी रिक्तिया मेरे पास आजाती है तब तक हम सातमे चरण की परकिरिया को प्रारम नहीं कर सकते हैं क्योंकि सारी जो भी सूचनाय हमें प्राप्त होगी कि वहां पे कितना सीट खाली र झाल